सो हे गाइस, कैसे हो आप लोग। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप Google AdSense में एड्रेस वेरिफिकेशन कैसे कर सकते हैं बिना पिन का। यानी कि आपको पता है कि Google AdSense में जैसे ही दस डॉलर होते हैं तो आपके एड्रेस पे जो हम लोग Google AdSense में दिए हुए रहते हैं उस एड्रेस पे दस डॉलर होने के बाद वेरिफिकेशन एक पिन आता है, यानी कि पोस्ट से एक लेटर आता है जिसमें छः डिजिट का जो है सो वेरिफिकेशन पिन होता है। पर यहाँ पे अभी पता है कि कोरोना वायरस की वजह से लॉकडाउन चल रहा था और सब कुछ बंद था, तो इसके वजह से मुझे मेरे इस चैनल का जो है सो वेरिफिकेशन पिन नहीं मिल पाया। और वेरिफिकेशन पिन आप तीन बार अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि तीन बार जो है आप मंगवा सकते हैं। तो तीनों बार मैंने मंगवाया, तीन महीने इंतजार किया, पर मुझे जो है वेरिफिकेशन पिन जो है Google AdSense की तरफ से नहीं मिला। तो उसके बाद कैसे आप अपने डॉक्यूमेंट से ऑनलाइन वेरिफिकेशन कर सकते हैं और ये सिर्फ आपको कुछ मिनटों के अंदर में आपका वेरिफिकेशन जो है सक्सेसफुल हो जाएगा और उसके बाद आप पेमेंट को रिसीव कर पाएंगे। तो यानी कि इस वीडियो में आप सिंपल इतना समझ लीजिए कि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि बिना किसी वेरिफिकेशन पिन को आप ऑनलाइन अपने डॉक्यूमेंट से एड्रेस वेरिफिकेशन कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए यह वीडियो को प्लीज पूरे लास्ट तक देखना आप, क्योंकि कुछ भी अगर आप गलत कर देते हैं तो आपका जो है सो प्रॉब्लम हो जाएगा। तो वीडियो लास्ट तक देखना आप, और अगर इस चैनल पे नए हैं, मुझे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरे एडसेंस में नोटिफिकेशन है कि मेरा पेमेंट को होल्ड कर दिया गया है क्योंकि मैंने एड्रेस को वेरीफाई नहीं किया है। तो लर्न मोड पर भी क्लिक कर सकते हैं और नीचे आप थ्री डॉट पे क्लिक करके हेल्प पर भी क्लिक कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लर्न मोड पर क्लिक करूँगा। लर्न मोड पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो Google AdSense के पेज ओपन हो जाएंगे और जिसमें लिखा हुआ है एड्रेस वेरिफिकेशन पिन ओवरव्यू, ऊपर भी लिखा हुआ है एड्रेस पिन वेरिफिकेशन, नीचे लिखा हुआ है कि कोविड नाइन्टीन के वजह से, कोरोना वायरस के वजह से जो है यहाँ पे पेमेंट पिन में जो है डिले हो रहा है। यहाँ पर पिन ट्रबल शूटर मिलेगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है कि personal identification verification number trouble shooter, यहाँ पर पूछा रहा है कि क्या आपका दस डॉलर जो है सो एडसेंस में कंप्लीट हो चुका है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर लिखा हुआ है कि दस डॉलर अगर कंप्लीट हो चुका है तो नीचे बताइए, तो आपको यस पर क्लिक कर देना है। मेरे एडसेंस पे दस डॉलर कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर क्या आपने पिन रिसीव किया है, तो मैं यहाँ पर कर दूंगा नो, मुझे पिन नहीं मिला है। आ, यहाँ पे बोल रहा है कि तीन बार आप डाले हैं, पिन रिक्वेस्ट किए हैं तीन बार आप मंगवाने के लिए, तो मैंने तीन बार मंगवाया है, मुझे पिन नहीं मिला है, तो यहाँ पर मैं कर दूंगा यस, क्योंकि मुझे पिन नहीं मिला है और मैं तीन बार मंगवाया हूँ। उसके नीचे आपको कॉन्टैक्ट अस का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर ओपन हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों इसमें कुछ आपको इन्फॉर्मेशन जो है सबमिट करना होगा, जैसे कि आपका नाम, उसके बाद आपको अपना ईमेल एड्रेस जो यूट्यूब चैनल का है वो ऑटोमेटिक आ जाएगा, your AdSense का पब्लिशर आईडी, आपको पब्लिशर आईडी कहाँ पर मिलेगा मैं बता देता हूँ। जब आप एडसेंस में जाएंगे और पेमेंट में जाएंगे, सॉरी पेमेंट में नहीं, नीचे आपको अकाउंट में जाना है। आप अकाउंट में जैसे ही जाएंगे तो वहाँ पर आपके अकाउंट के सारे इन्फॉर्मेशन मिल जाता है और वही इन्फॉर्मेशन में आपको जो है आपका सारा डिटेल जो है सो मिल जाएगा। तो जैसे ही अकाउंट में जाएंगे और अकाउंट इन्फॉर्मेशन में जाएंगे तो आपको यहाँ पर पब्लिशर आईडी मिल जाएगा। आपको क्या करना है कि यह पब्लिशर आईडी को कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको इसमें जो है सो पेस्ट कर देना है। उसके बाद चूज फाइल पर क्लिक करना है और आपका कोई भी डॉक्यूमेंट जो है वो यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। दोस्तों मैंने यहाँ पे जो है सो आधार कार्ड से वेरीफाई किया है, इसमें आप आधार कार्ड से भी वेरीफाई कर सकते हैं, पैन कार्ड पर से भी वेरीफाई कर सकते हैं। पर दोस्तों इसमें लिखा हुआ है कि कोई ऐसा डॉक्यूमेंट आप अपलोड कीजिए जिसमें आपका नाम और आपका एड्रेस जो है उसमें लिखा हुआ होना चाहिए और साफ साफ दिखा जो है सो दिख रहा होना चाहिए, तो वो कोई भी अपलोड कर सकते हैं और इसमें आधार कार्ड भी अपलोड कर सकते हैं। दोस्तों ऊपर जो नेम का ऑप्शन लिखा हुआ था उसमें क्या करना है कि आपके डॉक्यूमेंट पे जो नाम है वही डॉक्यूमेंट का नाम आपका ऊपर लिखना है। जैसे कि अगर आपके डॉक्यूमेंट पे आदित्य सिंह लिखा हुआ है या आपका नाम जो भी लिखा हुआ है वही नाम आपको ऊपर डालना है। उसके बाद आपका यूट्यूब चैनल का ईमेल एड्रेस डाल देना है, पब्लिशर आईडी डाल देना है, चूज फाइल जो है सो सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद जो है सो आपको सबमिट कर देना है। और यहाँ पे सारे इन्फॉर्मेशन लिखा हुआ है कि आपका डॉक्यूमेंट कौन-कौन सा होना चाहिए और कैसा होना चाहिए, वो सब यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप एक बात का ध्यान रखिएगा कि जो भी आप पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर में अपना नाम डाल रहे हैं और जो भी गवर्नमेंट आईडी डाल रहे हैं जिसमें आपका नाम लिखा होगा और आपका एड्रेस लिखा होगा, वही एड्रेस आपके एडसेंस में भी लिखा होना चाहिए। जब भी हम लोग एडसेंस बनाते हैं तो एड्रेस जो मांगता है कि आपके किस एड्रेस पे पिन चाहिए, वहां पर जाकर आप वही एड्रेस डालिए जो आपके गवर्नमेंट आईडी पे हो। अगर आपके आधार कार्ड पे जो एड्रेस लिखा हुआ है सेम वैसा ही एड्रेस आप अपने एडसेंस के इंफॉर्मेशन में जाकर वहां पर आप अपने जो है सो पेमेंट वाले में जाकर और अपना डिटेल्स जो है सो पहले चेंज कर लीजिएगा, फिर यहाँ पर सब कुछ सबमिट कीजिएगा। सारे इन्फॉर्मेशन को सक्सेसफुल सबमिट करने के बाद आपको क्या करना है, सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों सबमिट पर क्लिक करेंगे तो लिखा हुआ है कि आपका जो है ये सब, अ, सबमिट हो गया हुआ है। 24 घंटे के अंदर में आपको बता दिया जाएगा कि आपका जो है सो, अ, वेरीफाई हुआ है या नहीं हुआ है। कभी-कभी 48 घंटे भी लग जाते हैं। तो आप ये यहाँ पे टाइम इतना बताता है, पर आप कुछ टाइम इंतजार कर लेंगे, यानी कि एक घंटे के अंदर में ही आपको आ जाता है कभी-कभी कि आपका एडसेंस जो है सो वेरीफाई हो चुका है। जैसे मुझे वेरीफाई हो गया है, मैं आपको दिखाऊंगा। तो आपको क्या करना है कि आपको वेरीफाई कर देना है, वेट कर लेना है और उसके बाद इस पर क्लिक करके आप इसके बारे में थोड़ा नॉलेज यहाँ से ले सकते हैं। तो गाइस जैसे ही मैंने सबमिट पर क्लिक किया उसके बाद दो यहाँ पे मेल आया। एक मेल में आया कि मेरा सबमिट हो गया और दूसरे मेल तुरंत आ गया है, 9 मिनट पहले देख सकते हैं, 9 मिनट एगो लिखा हुआ है। 10 मिनट के अंदर में यहाँ पर मुझे मेल आ गया है कि मेरा एडसेंस अकाउंट जो है आइडेंटिटी वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो चुका है। और यहाँ पर लिखा हुआ है कि कभी-कभी नोटिफिकेशन नहीं हटता है आपका पेमेंट होल्ड वाला, तो 24 घंटे और 48 घंटे के अंदर में आपका जो नोटिफिकेशन आता है एडसेंस के ऊपर वो हट जाएगा। पर मेरा जो है तुरंत हट चुका है। मैं अगर यहाँ पे एडसेंस को रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरा एक भी नोटिफिकेशन जो है पेमेंट होल्ड का नहीं आया है। तो ऐसे करके दोस्तों आप 100% जो है सो वेरीफाई कर सकते हैं। कोई भी दिक्कत हो, कोई भी परेशानी हो तो मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कीजिए या नीचे कमेंट कीजिए।
सो गाइस जैसे कि आपने देख लिया कि कुछ मिनटों में आप कैसे Google AdSense का एड्रेस वेरिफिकेशन जो है कर सकते हैं।
अगर आपके एडसेंस में जो है हंड्रेड डॉलर से ज़्यादा हो गया होगा तो आपका जो बैंक अकाउंट डिटेल उसमें सबमिट करेंगे, उसमें तुरंत आपको उस वो पैसे जो है सो भेज दिया जाएगा। और अगर आपका हंड्रेड डॉलर नहीं हुआ है तो आप उसमें पेमेंट मेथड को ऐड कर दीजिएगा और जैसे ही हंड्रेड डॉलर होगा तो हर महीने के इक्कीस तारीख को आपको पेमेंट मिल जाएगा। वीडियो कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताना आप, और कुछ भी क्वेश्चन पूछना हो तो नीचे कॉमेंट भी कर देना आप, और इंस्टाग्राम पर भी पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना। Good bye, take care.